नमस्कार, आप सुन रहे हैं kahani gold. आइए सुनते हैं मृदुला बिहारी जी की लिखी कहानी, केसरी किरण। ढलती शाम का समय था। संध्या के सौंदर्य पर रात के सितारे टकने लगे थे। लाल हवेली में एक नौ दस वर्ष की बच्ची थी। उसकी निगाहें अनंत आकाश की ओर थीं। आकाश में, नीले नीले आकाश में एक पंछी अकेला उड़ रहा था, ऊंचा, बहुत ऊंचा। उसकी निर्मल संवेदना जागृत थी, फिर भी उसे अपना जीवन अर्थहीन लगता। उस हवेली में बहुत बड़ा कुनबा रहता था, ढेरों लोग रिश्ते नातों से भरा। लेकिन यहाँ संबंधों का एक विचित्र कोलाज था, जो हर पल बनता बिगड़ता रहता। उन सब के बीच वह खोई खोई सी रहती। मानो अभी अभी आकाश से गिरा तारा जमीन पर अपनी जगह खोज रहा हो। उसमें एक खालीपन था, उसका कोई ना सखा था ना बंधु। उसके भाई बहन उससे बड़े थे। वह किसी से मन की कोई बात नहीं कह पाती। हवेली से बाहर जाने की उसे इजाज़त नहीं थी। स्कूल से घर और घर से स्कूल। वह इतनी अकेली थी जितना आकाश में तपता सूरज, जितना रात में जागता चांद। अपने अस्तित्व की बात उसके मन से निकलकर फैलने लगती और पुनः उसी के अस्तित्व में प्रवेश कर जाती। उसकी कल्पना की दुनिया में बहुत कुछ था, लेकिन उसे क्या किसी चीज की तलाश थी वह खुद नहीं जानती थी। उसके अंतस में एक कोहरा था। वह अपने हर परेशान करने वाले जलजले को घर के पिछवाड़े फेंक देती कि कभी दिखाई ना दे। लाल हवेली की दूसरी मंजिल पर उसका हवादार कमरा था, जहां वह अपनी दीदी के संग एक पुरानी डिजाइन के बड़े पलंग पर सोती थी। दोनों बहनों के सिरहाने दो खिड़कियां थीं। उनसे लगा एक बहुत ऊंचा हर सिंगार का दरख्त था। हल्की सी हवा से उसके पत्ते हिलने लगते। उस रात घर में सभी सो रहे थे, वह अकेली जाग रही थी। रात भी कुछ अलग ढंग से उतर रही थी। आकाश तारों से भरा जा रहा था। चांद धीरे धीरे नीचे उतर रहा था। उसकी चांदनी में सब कुछ प्राणवान लग रहा था। हर सिंगार के कोमल केसरिया सफेद फूल झर रहे थे। उसकी खुशबू दिमाग पर छा रही थी। वह चुपचाप फूलों का झरना देख रही थी। आकाश से अतल तक, स्वप्न से सच तक एक छाया थी। फिजा इतनी शांत, सुंदर सपनीली कि जरा सी हरकत या हल्की सी आवाज भी इस वक्त का जादू तोड़ने के लिए काफी था। वह वहां जा पहुंची जहां आत्मा और ब्रह्मांड की सीमाएं मिल जाती हैं। आज वह पहली बार उस पेड़ के चेहरे को पढ़ रही थी। उससे लगाव की अनुभूति होने लगी। उसके साथ एक नई रोशनी, एक नई भाषा, एक नया रिश्ता कायम होने लगा। उसने उससे चुपके से पूछा, तुम्हारे फूल केवल रात में ही क्यों झड़ते हैं? पेड़ ने हंसकर कहा, कल सवेरे मेरे पास आना, बताऊंगा। सुनकर उसे मजा आ गया। हवाएं थपकियां देकर उसे सुलाने लगी। सूरज की लाल अभी कोहरों से निकलकर बाहर आई भी नहीं थी।
कि वह जग गई। जागते ही उठकर नीचे भागी। वहाँ ज़मीन पर सफ़ेद केसरिया फूलों की चादर बिछी थी। उन फूलों के केसरी डंठलों से सूर्य की किरणें केसरी रंग में रंग गई थीं। धरती आकाश तक वे अपनी खुशबू लुटा रहे थे। ये खुशबू उसके भीतर उम्मीद पैदा कर रही थी। वह पेड़ के करीब आ गई। उसे इस तरह उसके समीप आना बहुत स्वाभाविक लगा। उसकी हँसी आंखों से होठों पर उतर आई। प्रकाश एवं छाया आपस में मिल रहे थे। इस समय जगह सुनसान थी, पर चुहल भी थी। डालों पर बैठे पंछी लगातार चहक रहे थे। दो परिंदे कच्ची ज़मीन पर चले जा रहे थे। ठंडी हवा बदन पर अच्छी लग रही थी। हल्की सी फुरहरी महसूस हुई। सुबह की उजास में यह हिस्सा बड़ा मनोहरी लग रहा था। वह सृष्टि के करीब पहुँच गई थी। कोई जल तरंग मन को तृप्त कर रहा था। वह पेड़ के और करीब आ गई। उस पर अपनी मुस्कुराहट के मोती पिरोने लगी। उसने अपना वही प्रश्न दोहराया, बोलो ना, तुम्हारे फूल रात में ही क्यों झरते हैं? तुम्हारे लिए, पेड़ ने हंसकर जवाब दिया। मेरे लिए? उसे हैरानी हुई। हाँ तुम्हारे लिए। दिन में तुम स्कूल में रहती हो, फिर फूलों का झरना कैसे देखोगी? एक मधुर सिरहन बच्ची के तन मन को हिलोर गई। जो भी दो चार फूल पेड़ पर बचे रह गए थे, गिरकर उसके बालों में उलझ गए। पेड़ को चुहलबाजी सूझी। उसने पूछा, मुझसे दोस्ती करोगी? उसने भी बिना सोचे समझे कह दिया, हाँ करूँगी। फिर क्या था, लगे दोनों बतियाने, हंसने और मुस्कुराने। बात घर आंगन की होते होते चांद तारे तक पहुंच गई। पेड़ ने उसे दिलासा भी दिलाया कि ऐसा कुछ नहीं जिसके लिए उसे अफसोस करना चाहिए। वह अनजान भावनाओं से भर उठी। वह कूदती फांदती अपने कमरे में आई। वहां धूप चमक रही थी और दीदी रेडियो संग गुनगुना रही थी। किसी ने अपना बना के मुझको मुस्कुराना सिखा दिया। उस दिन जो सिलसिला शुरू हुआ वह रुकने का नाम नहीं लिया। हर दिन सुप्रभात और हर दिन शुभरात्रि। पेड़ के चारों तरफ चौड़ी सी खुली जमीन थी। एक तरफ लाल हवेली और दूसरी तरफ घर की ऊंची चार दीवारी, जिन पर जंगली लतर चढ़े हुए थे। दुनिया भर के परिंदे यहाँ खींचे चले आते। लाल चोच वाला सुग्गा पड़ोस से चुराए अमरूद लाकर यहीं बैठकर खाता। झिंगुर दिन भर चुप रहते यहाँ, रात को जोरों से झंझनाने लगते। इधर से ही सब्जी वाली, दही वाली, चूड़ी वाली घर में जाती। यहाँ शाम धीरे धीरे होती और शिवाला की घंटी भी धीमी सुनाई देती। पेड़ के साथ बच्चे की घनिष्ठता पास आने लगी। इस दोस्ती में बस खेल था, कोई खिलौना नहीं। पेड़ ने उसकी दोस्ती औरों से भी करा दी, उन लतरों से जो चितकबरी दीवार पर बढ़ती जा रही थी।
उनमें कुछ अखुए फूटते, बढ़ते, पीछे से दूसरे अखुए फूटते। वह कौतुक से देखती, कैसे एक कच्ची टहनी दूसरी को ठेलकर आगे निकल जाती, वहीं एक छिपकली टहलती रहती, दो दो गिलहरियाँ एक दूसरे के पीछे फुदकती भागती। जमीन पर चींटियों का काफिला चलता, उनको किसी के प्रीति भोज का निमंत्रण मिला था। हवा स्वप्न बाँध कर उड़ती और समय यहाँ अनंत से जा मिलता। एक बार बिल्ली अपने चार बच्चों को वहाँ पेड़ के भरोसे छोड़ गई। पेड़ पर बहुत सारी चिड़ियों का बसेरा था। वे सब उससे अपना सुख दुख कहते। वह भी उनकी एक एक भंगिमा पहचानने लगी थी। अब उसकी एक निजी जिंदगी थी। एक नया विश्वास उसके अंदर पलने लगा। उसका मन भरा भरा रहने लगा। वह मुक्त थी, अकेली खुश थी। पेड़ उसके लिए ओस पर पड़ी किरणों के सातों रंग सहेज कर रखता। घास और कंकड़ उसके पाँव में गुदगुदी करते, लेकिन यह गुपचुप दोस्ती गोपनीय थी। किसी को इसकी खबर न थी। पेड़ और बच्ची ने मिलकर अपनी एक भाषा रच ली थी, ऐसी जो किताबों में नहीं थी। वह फूलों की गंध में थी, सूर्य की किरणों में थी, चांदनी डाली एवं पत्तियों में थी, तने और जड़ में थी। इनके संवाद सुने भी जाते और देखे भी जाते। दूसरे इनका अनुभव नहीं करते, इसलिए इनका अर्थ और अभिप्राय नहीं समझ सकेंगे। अपनी दोस्ती को छिपाए रखा, लेकिन दीदी उसके खुलते आयाम को देख रही थी। एक शाम क्षितिज अपने पिटारे में सुनहरी किरणें समेटने में लगी थी। उन किरणों में पत्तियां झिलमिला रही थीं। सफ़ेद बगुले अनजानी दिशा में उड़े जा रहे थे। हवा सरसराती हुई चल रही थी। उसके बाल उड़ उड़कर आंखों के सामने लहरा रहे थे। उसके पिता शहर से बाहर नौकरी पर रहते थे। इन दिनों घर आए हुए थे। उसे पेड़ के पास खड़ी देखा। उसके बालों को दोनों कानों के पीछे करते हुए बोले, यहाँ क्या कर रही है मीनू? मीनू मौन जवाब में हंस दी। उसका हाथ अपने हाथ में लेते हुए बोले, यह पेड़ मुझे बहुत प्रिय है। इसे तेरी दादी ने रोपा था। बड़े जतन से इसे अपने बच्चे की तरह पाला। उनके साथ मैंने कितनी बार इसमें लोटा लोटा पानी डाला है। पिता की इस बात पर बस उसने पिता की आंखों में झांका और हंस दी। उसकी हंसी वातावरण में तैरने लगी। तैरते तैरते आसमान तक जा पहुंची। रात को झड़ने वाली कलियां भी मंद मंद मुस्कुराने लगी। सब उमंग और तरंग में थे। चंचल हिरन की तरह कुलाचे भरती भीतर भाग गई। अपने चारों ओर मस्ती का वलय लिए वह कभी इस ओसारे तो कभी उस ओसारे तो कभी छत पर नीले आकाश को देखा। वहां काले काले बादल घिरने लगे थे। वह भागी नीचे अपने हर सिंगार के पास। बादलों के धड़धड़ के साथ झमाझम पानी बरसने लगा। दोनों खड़े बारिश में भीगते रहे।
पानी छह छह कर रहा था, हवा साय साय कर रही थी, बड़ा मज़ा आ रहा था। भीगे परिंदे दरख्त से उड़ उड़कर हवेली की ओट में बैठे रहे थे। कड़क कर बिजली चमकी, उसे खोजती हुई माँ आ गई। वहाँ कीचड़ इतना हो गया कि वह संभल कर आई और पकड़कर ऊपर कमरे में ले गई। नरमाई से डांटा, इस तरह पानी में नहीं भीगते। लेकिन उस दिन माँ की आंखों में वह बहुत कुछ देख रही थी। दूसरे दिन चटक धूप निकली। धीरे धीरे उस धूप की गर्मी बढ़ने लगी। जितना उल्लास उसमें था, उसी अनुपात में उतनी ही रुखाई घर के दूसरे लोगों में थी। सबका चेहरा हर तरह की भावुकता से अलग था। बाहर से शांत दिखने वाली लाल हवेली में अशांति बढ़ती जा रही थी। सब तनाव में रहते, वह लगाव चाहती थी। पर बड़े चाचा के चेहरे पर भी सन्नाटा था। एक शब्द जो बार बार सुनाई दे रहा था, वह था बंटवारा। उसके भीतर भय की लहर दौड़ जाती। उसका पेड़ इस घर के हालात को भली भांति जानता था। वह भी गुमसुम हो गया। बच्चों में कुट्टी होती है, फिर मेल भी हो जाता है। बादल अपनी डरावनी शक्ल दिखाकर गरजता है। हवाएं भी आंधी तूफ़ान का रूप धर लेती हैं। दिन में अंधेरा हो जाता है, मगर उसके बाद एक झटके से सब छूमंतर। मगर लाल हवेली का तूफ़ान तो आकर जम गया। वहाँ तो तूफ़ान से जूझने की तैयारी हो रही है। फ़िल्म की तरह सब कुछ प्रतिक्षण बदलता जा रहा है। उसका कलेजा रह रहकर केले के पत्ते सा काँप उठता। नामालूम बिंदुओं से शुरू हुई लड़ाइयाँ कब महायुद्ध बन जाती हैं और कब वे शक्तियाँ बनकर आमने सामने डट जाती हैं। न वह समझ सकी, न दीदी, न चारों बड़े भाई। वे सिवाय सब्र के और कुछ नहीं कर सकते। मझले भैया ने उसे बताया, मीनू हमारा बंटवारा हो रहा है। हम लाल हवेली छोड़कर सामने वाली पीली हवेली में रहेंगे। बड़े भैया की चुप्पी कह रही थी कि अब तो जाना ही पड़ेगा। वह कमरों में घबराई सी घूमने लगी। चारों तरफ़ घबराहट और बिखराव की परछाइयाँ मंडरा रही थीं। बच्चे की सारी सोच, सारी फ़िक्र, सारी परेशानी इस बात पर सिमट आई कि वह अपने हर सिंगार के पेड़ को कैसे छोड़ेगी। रात भी किन कर्तव्य विमूढ़ सी चुप थी। पेड़ पर तो जैसे समाधि का भाव आ गया था। उसे लगा कि अब ये छूटेगा छूटेगा। लेकिन इन उलझनों के बीच भी माँ उसे प्यार से खिला देती। उनके चेहरे पर खिलाते समय एक सरल मुस्कान होती। शायद वह झेलने का हुनर जानती थी। इस तूफ़ान ने सारी चीज़ों को तितर बितर कर दिया। पीली हवेली जाने का दिन आ गया। सबके चेहरे उतरे हुए थे। सुबह से रोते रोते उसकी सिसकियाँ उतार पर थीं। आंसू की एक एक परत उसके चेहरे पर जमी हुई थी। बूढ़ी बगेसरी आई ने धीमी निश्वास छोड़ते हुए कहा, विधि का विधान। सुनी सुनी आँखों से वह अपने पेड़ को देख रही थी।
वह भी घायल था। उसकी आंखों में भी आंसू भरे थे। डाल पर बैठी चिड़िया उन्हें निर्विकार भाव से देख रही थी। जैसे जो हुआ वह तो होना ही था। अपने उमड़ते आंसुओं को बच्ची ने जबरदस्ती रोक लिया, पर जरा सा आगे बढ़ते ही आंसू गालों पर लुढ़क आए। उसने छिपकर आंसू पोंछ लिए। वे पीली हवेली चले आए। फासला केवल बीच में एक सड़क का था। दूरियां लंबी थी। कितनी देर तक उसे लगता रहा कि उसका दोस्त आंखों में आंसू भरे उसके सामने खड़ा है। उसके बगैर सूना लग रहा था। कल से आज कितना भिन्न हो गया। कोई भी वास्तविकता उतनी अच्छी नहीं होती जितनी वह कल्पना में प्रतीत होती है। सबका मन रह रहकर उचाट हो जाता। इस ठोकर से घर में एक संभली हुई भाषा आ गई। यहाँ दोनों बहनों का कमरा प्रथम तल पर था। खिड़कियां बंद रखनी पड़ती थी, यानी चांद, सूरज, हवा, रोशनी बंद। जीवन सीमित हो गया। पिछवाड़े नींबू और चांदनी के झाड़ थे। पीछे का दरवाज़ा खुलता तो वे अंदर झांक लेते, वह पास जाती तो उसे देखते, फिर इत्मीनान से इधर उधर अपना रुख कर लेते। इधर धूप आसमान से सीधा बदन पर उतर आती, पुरबैया भी भूले भटके आती। उसकी आंखें जो शरारत से चमकती रहती थी, संजीदा हो गई। फासला केवल बीच में एक सड़क का था। दूरियां लंबी थी। कितनी देर तक उसे लगता रहा कि उसका दोस्त आंखों में आंसू भरे उसके सामने खड़ा है। उसके बगैर सूना लग रहा था। कल से आज कितना भिन्न हो गया। कोई भी वास्तविकता उतनी अच्छी नहीं होती जितनी वह कल्पना में प्रतीत होती है। सबका मन रह रहकर उचाट हो जाता। इस ठोकर से घर में एक संभली हुई भाषा आ गई। यहाँ दोनों बहनों का कमरा प्रथम तल पर था। खिड़कियां बंद रखनी पड़ती थी, यानी चांद, सूरज, हवा, रोशनी बंद। जीवन सीमित हो गया। पिछवाड़े नींबू और चांदनी के झाड़ थे। पीछे का दरवाज़ा खुलता तो वे अंदर झांक लेते, वह पास जाती तो उसे देखते, पर इत्मीनान से इधर उधर अपना रुख कर लेते। इधर धूप आसमान से सीधा बदन पर उतर आती, पुरबैया भी भूले भटके आती। उसकी आंखें जो शरारत से चमकती रहती थी, संजीदा हो गई। मझले भाई उसे हंसाने की कोशिश करते, पर उसकी हंसी कहीं खो गई थी। पिता ने उसके कंधे पर हाथ रखकर पूछा, मीनू इतनी चुप क्यों है? उसने आंख उठाकर उनकी ओर देखा। उनके चेहरे पर हल्का सा कंपन हुआ, फिर वैसा ही कोमल और स्वाभाविक हो गया। सबके लिए इस अलगाव से निकलना मुश्किल था। सुबह उठी तो दीदी छत पर ले गईं। आकाश में रंगारंग बादल तैर रहे थे। अरे यह क्या, यहाँ से हर सिंगार का ऊपरी हिस्सा दिखाई दे रहा है। वह सूरज की चमकदार किरणों से नहा रहा है। वह खुशी से उछलने लगी।
अब तो सुबह शाम जब मौका मिले, वह एक चक्कर छत का लगा लेगी। पेड़ की फुनगियां भी उसे देखते बिना हवा के लहरा जाती। एक आध बार तो वह सबसे छिपकर लाल हवेली भाग गई। उसे देखते ही पेड़ उसके दिल का हाल जान जाता। पत्ते सरसराने लगते, कौवा कांव कांव करने लगता। वह पेड़ छूकर भाग आती, पकड़े जाने का डर था। उन दिनों बच्चों का एक खेल हुआ करता था, आती पाती। इस खेल में आठ दस बच्चे दो दलों में बढ़ जाते थे। एक दल दूसरे से पूछता, आती पाती किसकी पाती? दूसरा कहता, नीम की पाती। अब पहला दल नीम के पेड़ से पत्ते तोड़कर लाता। दूसरे दल के एक एक सदस्य को वह नीम का पत्ता पकड़ाता। उस दिन उसके भाइयों ने यह खेल शुरू किया। उसका भी जी चाहा कि खेले, लेकिन उसे यह खेल खेलने की अनुमति नहीं थी। उस दिन भाइयों को उस पर रहम आ गया और उसे अपने खेल में शामिल कर लिया। खेल के नियमानुसार सामने वाले दल से उसके दल ने पूछा, आती पाती किसकी पाती? दूसरे दल ने कहा, हर श्रृंगार की पाती। भाई संग वह भी भागी लाल हवेली। आज वहां जाने की वजह थी। भाई तो पत्ता तोड़कर भाग निकले, वह वहीं जम गई। पेड़ ने डबडबाई आंखों से उसे गले लगा लिया। बहुत दिनों बाद मिले थे। एक निशब्दता उनके बीच तैर रही थी। धीमी चुप्पी की कोमलता बदन को छू रही थी। घायल आत्माओं को चैन मिल रहा था। पत्ते पर ठहरी ओस की दो कुनकुनी बूंदें उस पर आ गिरी। पेड़ उसके चेहरे पर उमड़ते भावों को पड़ रहा था। एक करुण मुस्कान बच्ची के चेहरे को आर्द्र कर रही थी। मैं तुम्हें खुश देखना चाहता हूँ, पेड़ ने आशीष देते हुए कहा। सूर्य अस्त हो रहा था। स्वयं को जतन से संभाले वह सोचने लगी कि यहाँ रहना चाहिए या भाग जाना चाहिए। इस समय वहां चाची आ गईं। उनके मन का सारा कड़वा कसैलापन उनकी आंखों में उतर आया। दुनिया घूमते घूमते रुक गई। उसके कान लाल हो गए। कनपटियों पर दबाव पड़ने लगा। धड़कनें पंचक्की हो गई। वह अदब से खड़ी हो गई। नजरें नीची कर ली। वे हटे तो बुद्धि काम करे। पेड़ मौन साधक की तरह खड़ा रहा। वह लौटने लगी। उसके कदम बढ़ने लगे, लेकिन उनकी आवाज सुनाई दे रही थी। हद हो गई, लोग बच्चों से जासूसी करवाते हैं। बात तीर बनकर खच्च से उसके सीने में जा लगी। वहां दो तीन लोग खड़े थे। उनकी भावहीन आंखें उसका पीछा कर रही थीं। अपना ही चला रास्ता पैरों में उलझ रहा था। वह रोने रोने को हो आई, पर रोई नहीं। खबर पीली हवेली पहुंच गई। माँ ने कठोर होकर कहा, वहां जाने के लिए मना किया था ना? चारों भाइयों ने उसे चार तरह से समझाया कि वहां नहीं जाते।
रात सोने गई तो आंखों से टप टप आंसू गिर रहे थे। दीदी हर सिंगार से उसके लगाव का राज जानती थी। उसने कहा, तुमको हर सिंगार की याद आती है, मैं पूरी लाल हवेली को भुलाने की कोशिश में हूँ। वह उसारा जहाँ दादी धूप सेकती थी, वह आंगन जहाँ पापड़ बड़ियाँ सूखती थी, हमारा कमरा जो खुशबुओं से भरा रहता था, वहाँ की बहुत सी बातें बिना अच्छी हुए भी मुझे अच्छी लगती हैं मीनू। उनकी आंखों के आगे कितनी परछाइयाँ सिमट आईं। वे लाल हवेली के कोने कोने में भटक रही थीं। उनके चेहरे पर वेदना थी, लेकिन उसे धैर्य से काम लेने की सलाह दे रही थी। राहत महसूस नहीं हो रही थी। दिल दिमाग में हर सिंगार झकझोर रहा था। अपराध बोध की कसक से कहीं ज़्यादा यह कांटा चुभ रहा था कि अब वह कभी अपने हर सिंगार के पास नहीं जा सकेगी। दीदी ने रेडियो बजाना बंद कर दिया था। पीली हवेली किसी को रास नहीं आ रही थी। एक दिन पिता आए और पूरे परिवार को अपनी नौकरी पर ले गए। नई जगह, नई बातें, नए अनुभव। दूत्रगामी समय का प्रभाव पड़ना ही था। अब भी छुट्टियां वहीं अपने शहर में बिताई जाती। वहां पहुंचते ही मीनू छत पर भागती। हर सिंगार उसे देखते ही लहराने लगता, बिना हवा के झूमने लगता, बेमौसम फूल भी खिला देता और वहीं से दुआ सलाम भेजता। उसका दोस्त वैसा ही था, उनकी दोस्ती वैसी ही थी। पिता का तबादला एक शहर से दूसरे शहर, दूसरे से तीसरे और तीसरे से चौथे होता रहा। एक एक दिन करके समय सरका जा रहा था। अबोध मीनू दुनिया के कायदे कानून सीख रही थी। पुराना सब कुछ उसकी ज़िंदगी से दूर जा रहा था। जैसे पलकें खुलते ही नींद जाती है, पलकें बंद होने पर जागने का एहसास जाता है। जैसे तीली जलते ही अंधेरा जाता है, तीली बुझते ही रोशनी चुपचाप जाती है। जिंदगी नित्य नए अध्याय के पन्ने खोल रही थी। एक अध्याय समाप्त होने के पहले दूसरे अध्याय की शुरुआत हो जाती। लेकिन जब भी वह अपने शहर लौटती, अपने दोस्त से ज़रूर मिलती। उसे देखते ही वह आश्चर्य मिश्रित उल्लास से भर जाता। ऐसे स्नेह का अनुभव उसे और कहीं नहीं होता। वह लौट जाती, वह उसी तरह सूर्य को अर्घ देता हुआ सा खड़ा रहता। उस गुलशन का कारोबार भी उसी तरह चलता रहता। काल चक्र घूमता रहा। मीनू बच्ची से किशोर हुई, किशोर से सयानी, उसकी शादी हो गई और वह बाल बच्चों वाली भी हो गई। पति और बच्चों के साथ शिविर दर शिविर भटकते हुए देश के कितने कोनों का भूगोल पढ़ा। जहाँ जाती वहाँ हर सिंगार का एक पौधा रोपना नहीं भूलती। यह पेड़ पनपने में, बढ़ने में समय लेता है। शिशु पौधे कुछ ऊंचे होते ही उसे शहर छोड़ना पड़ता।
रोशनी और अंधेरे के बीच फरेब खाती ज़िंदगी बहुत दूर निकल गई। आज भी नीले आकाश के साथ, कभी ठंडी हवा के साथ या कभी किसी चोट के साथ हर श्रृंगार उससे आ जुड़ता। अनंत प्रवाह में समय अपनी लय पर चलता रहा। कितना समय बीत गया, बल्कि समय क्या बीता, वह स्वयं बीत गई। बच्चों के बच्चे हो गए, वह नानी दादी हो गई। खोया भी कुछ कम नहीं, हमेशा साथ निभाने वाला जीवन साथी साथ छोड़ गया। उसके दिल का हर राज जानने वाली दीदी भी दुनिया में नहीं रही। यह जीवन सुंदर भी है, कठोर भी है। यहाँ न हंसने का एतबार, न रोने का एतबार। पीली हवेली बिक गई। अलग अलग शहरों में भाइयों का ठौर ठिकाना हो गया। बस छोटे भैया का ठाव उसी शहर में था। गुजरा वक्त आज उसे आवाज़ देकर पुकार रहा था। बाकी ख्यालों पर कई तरह की धुंध जम गई थी, लेकिन हर सिंगार पर नहीं। वहाँ ढेरों स्मृतियाँ सजीव हैं। कुछ बातें जीवन के किसी अनजान क्षणों में घटित हो जाती हैं। हर सिंगार से उसके संबंध तर्क भले ही न समझे, लेकिन हर विश्वास समझेगा। वे झरते फूल व खुशबू, वे लतरें, वे चिड़ियाँ, वे किरणें, जर्रा जर्रा उसे कंठस्थ है। एक छोटे से कालखंड का मापहीन सुख अपने में संतुष्ट, पूर्ण। वे यादें लौटती हैं, वे तमाम घड़ियाँ पुरसर आवाज़ की तरह उससे लिपट जाती हैं। उसका चेहरा एक उदार मुस्कान के साथ खिल जाता है। कभी न लौटने वाला समय जा रहा था। उसे लगा, उसे अपने शहर जाना होगा। वह जाएगी, वहाँ कुछ दिन रहेगी। जब तक रहेगी अपने हर सिंगार से मिलने, रोज लाल हवेली जाएगी। अब कोई क्या कहेगा और वह क्यों सुनेगी? स्मृति एवं स्वप्न एक ही डोर में बंध गए। वह जाएगी। इस स्वीकृति ने उसके अंदर को भर दिया। मन हिलोरे लेने लगा। तुरंत भाई को अपने आने की सूचना दी। सुनकर वे खुश हो गए। मीलों की दूरियाँ तय कर आखिर वह अपनी दुनिया में पहुँच गई। भाई के चेहरे पर आत्मीयता का भाव ठहर गया। भाभी ने हाथ पकड़कर मीठी नज़रों से देखा। मौसम खुशगवार था। बारिश के कारण हवा में नमी घुली हुई थी। स्टेशन से घर जाते हुए वह अपना पुराना शहर देख रही थी। अजीब से शहरीपन से आक्रांत था। पुरानी शनाख्त कहीं नज़र नहीं आ रही थी। भाई उसे बता रहे थे, मॉल और मल्टीप्लेक्स इस शहर का नया चेहरा है। लोग भी यही चाहते हैं। ये अंधाधुंध फायदे दे रहे हैं। घर आ पहुँचा था। नए इलाके में बेहद खूबसूरत घर था। भाई भाभी ने एक एक ईंट, एक एक टाइल अपनी इच्छा अनुसार लगाया था। उनके दोनों बेटे अपने अपने परिवार साथ विदेशों में थे। यहाँ बहन की आवभगत की बहुत तैयारी थी। हफ़्ते भर का सैर सपाटा, प्रतिदिन नए पकवानों की फहरिस्त और भी बहुत कुछ।
रात देर तक बैठे बातें करते रहे। बहुत कम लोग बचे हैं जो उसे उस रूप में पहचानते हैं। जो पहचानते भी हैं, उनके बीच समय की मोटी दीवार है। उसने एक दो लोगों के बारे में पूछा तो भाई ने कहा, अब वे नहीं रहे। सुनकर दुख हुआ। प्रिय जिसे याद करता है, वह मृत नहीं होता मीनू। लेकिन यह सच है कि हर संयोग का अंत वियोग है। मैंने यही जाना है कि मिले हुए पलों को जी लेना महत्वपूर्ण है। शायद सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण। हम रहें या न रहें, फूल तो फिर भी खिलेंगे, चाँद सूरज भी निकलेंगे, ये दुनिया चलती रहेगी। उन्होंने कुछ ऐसे निर्गुण स्वर में कहा कि वहाँ एक अटपटी खामोशी छा गई। वातावरण गंभीर होता देख भाभी ने गज़ल चला दिया। ये दौलत भी ले लो, ये शोहरत भी ले लो, भले छीन लो मुझसे मेरी जवानी। मगर मुझको लौटा दो बचपन का सावन, वो कागज़ की कश्ती, वो बारिश का पानी। ये इनका फेवरेट गज़ल है मीनू, जैसे यह इनकी रूह को छूता है, भाभी ने कहा। भाई मुस्कुराए, इस मुस्कान में उनका बचपन छलक आया। उनका बचपन अपने उसी रूप में वहाँ अटखेलियाँ करने लगा। दूसरे दिन वे कालीबाड़ी दुर्गा पूजा मंदिर, महिला चरखा मंदिर गए। साथ ही मेन रोड और फिरायालाल भी घूमाए। लौटे तो थकान और गर्मी महसूस हुई। उसने पंखा चला दिया। भाभी ने कहा, कल फ़िल्म देखने चलते हैं, उसके बाद किसी होटल में खाना खाएँगे। ठीक है भाभी, पर उसके पहले लाल हवेली जाना है। लाल हवेली वह बिक गया मीनू, वहाँ भी शॉपिंग मॉल बन रहा है, भाई ने बताया। वह चौकी और वह हरसिंगार का पेड़? ज़ाहिर है उसके साथ वह भी बिक गया। सुना है उसी तरफ़ पार्किंग बनवाई गई है, उसे शायद काट दिया हो। भला ऐसे ऊँचे फैले पेड़ को कोई कैसे काट सकता है? वह तड़प कर बोली। हो सकता है न भी काटा हो, पेड़ को छोड़ दिया हो। आजकल पर्यावरण को लेकर यहाँ भी लोग जागरूक हो गए हैं। इन दिनों मैं उस तरफ़ गया नहीं। फ़ोन की घंटी बजी, भाई दूसरे कमरे में चले गए। वह बुत बनी बैठी रही। कैसा दारुण क्षण था। खुली हवा में सांस लेने वह कमरे से बाहर बरामदे में आ गई। बरामदे से भी बाहर खुली ज़मीन पर आ गई। अचानक बादल ने कड़क कर अगले पल होने वाली बारिश का ऐलान किया। रात होते होते गंभीर गर्जन तर्जन शुरू हो गया। मौसम बरसात का नहीं था, पर प्रकृति भी सदा एक ही नियम से नहीं चलती, रूप बदलती है। बीच रात में उसकी नींद खुल गई। न उठकर चैन मिल रहा था, न बैठकर। अतीत उससे समेटे नहीं जा रहा था। वे उसकी अनुभूति के अमर अंश थे। बाहर पानी बरसे जा रहा था। कांच की खिड़कियों से पानी की लकीरें गिर रही थीं। वे दृश्य हूबहू आँखों के सामने आ रहे थे। हर सिंगार का पेड़, फूल फूलों से लदी हवा, हरियाली लता गुल्म, ओस बिंदु, गिलहरी तोते और पंख पखेरु और वह केसरी किरण, वे ब्रह्मा एवं प्रकृति के योग हैं।
अमरता के पार का अमृतत्व, तुम हो हर सिंगार, तुम होगे। सैकड़ों सैकड़ों बरस तक तुम होगे, तुम सत्य अटल अविनाशी। सुबह उग आई, घर में सुबह की हलचल शुरू हो गई थी। बरसात थम गई थी, आसमान साफ था, मानो रात में बरसा ही न हो। हवा ऐसे बह रही थी जैसे कुछ हुआ ही न हो, लेकिन उसकी रंगत बदल गई थी, उसके पुलक पर विराम लग गया था। नाश्ते के बाद भाई ने भाभी को आवाज़ देकर कहा, जल्दी तैयार हो जाओ, हम लाल हवेली जाएंगे। चलो उठो मीनू। कुछ क्षणों के लिए उसको महसूस हुआ कि उसका दिमाग खाली है और उसे पता नहीं है कि वह क्या कहना चाहती हैं। छोड़िए, लाल हवेली नहीं जाते, हम कहीं और चलते हैं। क्यों चलना? मन के रहस्य को समझना मुश्किल था। फिर भी कहा, आज हम टैगोर हिल चलेंगे, बचपन में वहाँ खूब जाया करते थे। भाभी आ गई। उन्होंने भी अनुमोदन में कहा, हाँ हाँ वहीं चलते हैं। दोनों जाने की तैयारी में लग गए। वह विचार शून्यता में खो गई। अभी आप सुन रहे थे मृदुला बिहारी जी की लिखी कहानी केसरी किरण।